नमस्कार दोस्तों, मैं हिंदी गुरु अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूं समास, जो कि इसका ये पार्ट टू है। इसके पार्ट फर्स्ट को मैं आपको अब तक दे चुका हूं, जिसमें आपको कर्मधाराय समास तक पढ़ाया गया था। उसके आगे का इसमें जो है बताया गया है। साथ ही साथ इसमें एक क्वेश्चन आंसर की जो है क्विज भी इंक्लूड की गई है, ताकि आप उसको दें और देख पाएँ कि आपका कितना तैयार हुआ है। साथ ही साथ इससे रिलेटेड सारी वीडियोस, यानी जो भी आपकी नोट्स वाली वीडियोस चल रही हैं, वो सभी का जो है लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगा, वहां से आप उसको देख सकते हैं। इसकी Pdf भी वहां से जाकर के आप Download कर सकते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले एक बात और दोस्तों कि जो मेरे नए सब्सक्राइबर हैं उनको सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल बने हुए बेल आइकन पे क्लिक कर लेना चाहिए, ताकि जो है जो नोटिफिकेशन है वो उनको तुरंत मिल जाए। क्योंकि आजकल जो है बहुत सारे सब्सक्राइबर का कहना है कि उनको नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है। तो जो पुराने भी सब्सक्राइबर हैं उनको भी चाहिए कि नोटिफिकेशन बेल पे जरूर क्लिक कर लें, ताकि उनको भी समय से समय से आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बात और कहूँगा कि कंजूसी बिल्कुल भी ना करें लाइक करने में, जैसे ही पसंद आए तुरंत लाइक बटन पर क्लिक करके उसको लाइक कर दें, और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। चलिए दोस्तों देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले है वहां पे कर्मधाराय से खत्म हुआ था, और यहाँ पे मैं आपको द्विगु समास से शुरू करता हूँ। तो द्विगु समास क्या होता है, इसको पहचान कैसे होती है और कैसे आप इसको देखते ही पहचान जाएंगे, उसको इसमें बताते हैं। तो देखिए दोस्तों कि इसमें जो है आपका पूर्व पद होता है, ये आपका संख्यावाचक होता है। मैंने आपको बताया था कि दो पद होते हैं, पूर्व पद होता है और उत्तर पद होता है। यानी कहने का मतलब कि जो है प्रथम पद और द्वितीय पद। जो जो आपका पूर्व पद यानी प्रथम पद होगा उसमें आपको एक कोई ना कोई संख्यावाचक शब्द मिलेगा। जैसे क्या मिल सकता है आपको, जैसे मिलता है चौराहा, तिराहा। जैसे चौराहा में चौ आया हुआ है, ये एक संख्यावाचक है। तिराहा में ती आया हुआ है, ये एक संख्यावाचक है। चतुरानन, ये भी एक संख्यावाचक है जिसमें चतुर चार चार से आ रहा है। तो ध्यान दीजिएगा कि उसमें प्रथम पद जो आपका होगा वो आपका क्या होगा, संख्यावाचक होगा। और इसमें जो आपका संपूर्ण पद होगा वो किसी समूह या समुदाय का बोध कराएगा। तो ये चीजें ध्यान में रखिए। उसके बाद उदाहरण देखिए तो आपको ज्यादा क्लियर होगा दोस्तों। तो ये देखिए आपका है चौराहा। तो चौराहा में देखिए चौ से आपको पता चल रहा है कि ये आपका क्या है, ये आपका एक संख्यावाचक है। और इसमें जो राहा है इसे राह से मतलब रास्ते से लिया गया है, तो यानी चार राहों का समाहार, यानी चार राहों का जो संग्रह या समाहार होता है उसको हम क्या बोलते हैं, चौराहा बोलते हैं। अब देखिए यहाँ दिया गया है पंचामृत, पंचा मतलब पंच मतलब पांच। देखिए ये संख्यावाचक आपको दिखा, तो इसी से आप पहचान जाएंगे कि ये द्विगु समास है। बहुत ही ईजी है, इसलिए इसमें ज्यादा आपको दिक्कत नहीं होगी समझने में। अब पांच अमृतों का समाहार पंचामृत में होता है। अब देखिए दोस्तों समा शताब्दी, तो देखिए मैंने यहाँ पे आपको बताया था समूह या समुदाय का बोध कराएगा। तो जो शताब्दी शब्द होता है ये सौ वर्ष के समूह को दर्शाता है। तो ये यहाँ भी आपका क्या होगा, यहाँ भी आपका द्विगु समास होगा। इसके अलावा आप देखिए सप्ताह, सप्ताह क्या कराता है, सात दिनों का समूह जो है को दर्शाता है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका द्विगु समास होगा। तो ध्यान दीजिएगा संख्यावाचक के अलावा जो आपके समूहों को दर्शाता होगा वो भी आपका क्या होगा, द्विगु समास में होगा। अब तक दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तो अब आपका है द्वंद्व समास। अभी तक आपने पढ़ा द्विगु, अब आपका पढ़िए द्वंद्व समास। इसमें क्या है दोस्तों, देखिए कि इसमें दोनों पद यानी आपका पहला पद और दूसरा पद, दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। मैंने बताया था कि प्रधानता जो जो भी शब्द प्रधान होंगे उसी का जो है सबसे ज्यादा असर पड़ेगा किस पे, इसके अर्थ पे, वो ध्यान दीजिएगा। और देखिए दोस्तों कि इनका विग्रह करने पर दो पदों के बीच में और अथवा यह जैसे योजक अव्यय आपको देखे देखने को मिलेंगे। योजक चिन्ह बहुत लोग कहते हैं कि उसके बीच में योजक चिन्ह लगा रहता है जिससे आप पहचान सकते हैं, तो ये तो आपको मिलता ही मिलता है, लेकिन इसके अलावा भी कई जगह कई बार ऐसा हो जाता है कि ये योजक चिन्ह आपको नहीं मिलता है और उसके अलावा भी उसमें क्या हो जाता है, द्वंद्व समास होता है, तो वो भी आप देखिएगा। ये तो चीजें जो है ये तो आप ध्यान में रखिए ही। इसके अलावा आप कैसे पहचान सकते हैं द्वंद्व समास को, उसको भी मैंने यहाँ बताया है। देखिए लिखा है मैंने कि सबसे जरूरी चीज यह है कि द्वंद्व का अर्थ होता है क्या, झगड़ा। द्वंद्व मीन्स आप सुना होगा द्वंद्व युद्ध सुनते होंगे, झगड़ा इस टाइप का चीजें क्या किसमें आती हैं, द्वंद्व में आती हैं। तो इनके पदों में या तो विलोम वाले शब्द आपको मिलेंगे या एक दूसरे के पूरक मिलेंगे। ये क्या होता है दोस्तों, विलोम शब्द यानी एक का विलोम, देखिए कि पाप का विलोम क्या होता है, पुण्य होता है, ये आपको मिल रहा है। इसी प्रकार से जो है आपको क्या मिलेगा, समाहार भी मिल सकता है। समाहार मीन्स क्या होता है दोस्तों, समाहार मीन्स होता है कि कई चीजों को एकत्र करके उसका एक संग्रह इकट्ठा करके एक संग्रह कर लिया जाए, उसको बोलते हैं क्या, समाहार। तो देखिए दोस्तों समाहार में जैसे क्या मैंने आपको क्या लिखा है, देखिए रोटी दाल, ये आपका ये क्या है, समाहार द्वंद्व का उदाहरण है। तो इस समाहार द्वंद्व का मतलब क्या है, इस समाहार का मैंने मतलब बताया कि चीजों को इकट्ठा करना। तो इसको देखा जाए तो यहाँ पर क्या है, अगर रोटी दाल आप बोलते हैं तो इसका मतलब यह है कि भोजन के सभी प्रमुख जो पदार्थ होते हैं उनके अर्थ में इसका जो है पूरा पूरा जो है अर्थ लिया जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, समाहार बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर देखिए, अगर आप इस उदाहरण को देखें राम लक्ष्मण, तो अब इसमें जो है क्या आपको मिलेगा, राम लक्ष्मण से मिल जाएगा राम और लक्ष्मण। जैसे मैंने यहाँ पे बताया देखिए, और या तो या ये आता है ना, तो इसमें आपको बताया मैंने क्या, यहाँ पे आपका क्या मिलेगा, राम और लक्ष्मण। इसके बाद क्या चीज, अब देखिए यहाँ पे एक चीज और मैंने कहा था कि दोनों प्रधान होते हैं, यानी दोनों का अपना ही एक अर्थ है और अच्छा अर्थ, जैसे राम और लक्ष्मण, राम लक्ष्मण भाई थे ये भी आप जान रहे हैं, तो दोनों इसमें प्रमुखता रख रहे हैं और इसीलिए दोनों ही प्रधान है। रोटी दाल में मैंने बताया क्या चीज, समाहार होता है। समाहार मीन्स मतलब क्या कि जो हम लोग अपने ये खाने के लिए जो सामान इकट्ठा करते हैं उसको हम लोग जो है इसमें कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, रोटी दाल है। इसी प्रकार से भाई बहन की बात की जाए तो क्या होता है दोस्तों, भाई और बहन। पाप पुण्य की बात की जाए तो पाप या पुण्य, देखिए इसमें या का जो है वो आ रहा है, या तो पाप होगा या तो पुण्य होगा। तो सभी चीजें इसमें आपको देखने को मिल गई। दोस्तों मैंने यहाँ पर एक चीज नहीं लिखी हुई है, उसको भी मैं बता देता हूँ कि ये ये सब क्या है, द्वंद्व के टाइप्स हैं, यानी जो है उसके भेद हैं। जैसे क्या इतेतर द्वंद्व आता है, इतेतर द्वंद्व में क्या होता है, आपको और मिलेगा, और जैसे हमने कहा ना राम और लक्ष्मण, तो इन दोनों के बीच में और का जो है शब्द और मिल जाएगा आपको जिससे पता चलेगा ये क्या है, आपका इतरेतर द्वंद्व है। इसके बाद समाहार द्वंद्व, जैसे अभी मैं, मैंने बताया कि ये जैसे रोटी दाल है, इसमें आपको जो है समाहार द्वंद्व मिलेगा। इसके अलावा रुपया पैसा, रुपया पैसा में जो है केवल आपका केवल रुपया पैसा से नहीं अर्थ है, उसका अर्थ है आपके टोटल संपत्ति से। इसी प्रकार पाप और पुण्य में देखा जाए तो पाप या पुण्य, इसमें आपको क्या मिलेगा, वैकल्पिक द्वंद्व, या तो पाप या तो पुण्य। तो ये भी आप जानिए, तीन टाइप के और उपभेद होते हैं जो आपके द्वंद्व समास के अंतर्गत आते हैं। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका दोस्तों कि बहुव्रीहि समास। ये भी बहुत सिंपल होता है दोस्तों। इसमें क्या है कि इनमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, दोनों मिलकर एक नया अर्थ ही प्रकट कर देते हैं और वही जो है मेन होता है। तो जैसे देखिए दोस्तों यहाँ उदाहरण में आपको दिखाया गया है कि पीताम्बर, तो पीताम्बर में आपने देखा तो पीत और अंबर से मिला है, यानी पीला वस्त्र धारण करने वाला। तो इसका जो अर्थ निकल के आता है वो क्या है, श्री कृष्ण। देखिए दोस्तों अभी इसको मैं आपको एकदम से क्लियर करता हूँ कि क्या चीज है। देखिए दोस्तों पीताम्बर से अगर आप देखें तो जब मैंने कर्मधारय समास बताया था तो उसमें आपको बताया था कि विशेषण और विशेष्य का जहां संबंध दिखता है वहां पे हमारा कर्मधारय होता है। तो यहाँ देखिए पीत और अंबर, यानी जो है क्या हो गया, पीला वस्त्र, पीला वस्त्र यानी पीला वस्त्र क्या हो गया, यहाँ पे ये पीत आपका क्या हो गया, विशेषण हो गया, और अंबर आपका क्या हो गया, विशेष्य हो गया। तो यहाँ पर कर्मधारय समास होना चाहिए था, लेकिन इसका जो है मैंने जो उदाहरण लिया है ये किसमें लिया है, बहुव्रीहि समास में लिया है। क्योंकि देखिए दोस्तों आपको मैंने बताया था कि जिस चीज की प्रमुखता होती है उसको हम लोग जो है ध्यान में रखते हैं। तो जैसे ही हम लोग पीताम्बर बोलते हैं तो हम लोग के दिमाग में क्या चीज आ जाती है, हम लोग के दिमाग में पीला वस्त्र धारण करने वाला नहीं आता है, जबकि आ जाते हैं क्या, श्री कृष्ण। तो यहाँ पे प्रमुखता दिख रही है और हमारे दिमाग में आ रहे हैं श्री कृष्ण, इसीलिए मैंने इसको बहुव्रीहि समास में लिया है। आप इसको अगर कर्मधारय समास में भी रखते हैं तो कोई गलती नहीं है, क्योंकि वो उसके जो है जो इसका परिभाषा है उसको जो है ये पूरित करता है, पूरा कर रहा है, इसी कारण वो उसमें भी आ सकता है। तो आप इसके लिए परेशान नहीं होइएगा कि कोई गलती है कि आपने बहुव्रीहि में कर दिया या उस आपने जाकर के जो है अपने कर्मधारय में कर दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप किसी में भी कर सकते हैं, जो भी आपको ऑप्शन में मिलेगा उसको आपको लगाना है। तो देखिए जैसे अगला देखिए दोस्तों लंबोदर। लंबोदर क्या है, लंबा उदर वाला। तो जैसे लंबे उदर वाला हमारे दिमाग में आता है तो सबसे पहले क्या आता है, हमें लंबा पेट नहीं दिखता है, हमको क्या चीज ध्यान में आता है, हमको ध्यान में आता है कि गणेश जी को बोला जाता है, तो हम तुरंत क्या लगाएंगे, बहुव्रीहि समास। इसी प्रकार देखिए दोस्तों दसमुख की बात की जाए तो दसमुख है दस मुख वाला। तो देखिए दोस्तों दस मुख वाला मतलब क्या, हम लोग के दिमाग में जैसे हम लोग दस मुख की बात करते हैं या दशानन की बात करते हैं, तुरंत हमारे दिमाग में क्या आता है, जैसे दसमुख की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में रावण आ जाता है, ना कि जो है दस सर दिखाई पड़ता है, रावण आता है। तो उस, इसलिए यहाँ पर इसका क्या होगा, बहुव्रीहि समास होगा। और दसमुख वैसे देखा जाए तो दस, ये जो आगे वाला शब्द है ये संख्यावाचक है और ये किसको इसका जो ये जो शब्द है ये किसको जो है पूरा कर रहा है, ये आपके द्विगु समास को भी कर रहा है, तो उसमें भी आ सकता है। तो दोनों में आएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो भी ऑप्शन आपको मिलता है आप लगाइए, गलत आपका नहीं होने वाला है। तो ये सभी चीजें हैं जिसको आपको दिमाग में रखना है, ध्यान से करना है। बाकी जो भी चीजें मैंने उसमें पढ़ाई थी उसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, सब कुछ अच्छा अच्छा ही होगा आपका। अब चलते हैं दोस्तों, इसकी जो क्विज है इसको आप लगाइए और आप देखिए कि कितनी तैयारी आपकी हो गई है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि समास शब्द का अर्थ क्या है। आंसर देखिए दोस्तों, तो संक्षिप्त करना क्या होता है, समास शब्द का अर्थ होता है, इसका मैंने आपको शुरू में ही एकदम बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि रुपया पैसा में कौन सा समास है। तो आंसर देखिए दोस्तों, आंसर इसमें होगा समाहार द्वंद्व। अभी अभी मैंने इसके बारे में चर्चा की थी कि जो है द्वंद्व के अंतर्गत ये सब आते हैं, जिसमें आपका इतेत्वर द्वंद्व होता है, जिसमें आपको क्या मिलेगा, जिसमें आपको मिलेगा और, यानी राम और लक्ष्मण, भाई और बहन। ये समाहार द्वंद्व में मैंने क्या बताया था आपको, समाहार द्वंद्व में मैंने आपको बताया था कि जो भी आएगा वो एक चीजों का संग्रह को पूरा शो करेगा, बताएगा। जैसे रुपया पैसा से हमने अभी आपको बताया था कि रुपया पैसा से आपको पूरा संपत्ति के अर्थ में यहाँ आ रहा है, तो वहां पे आपका क्या हो जाएगा, समाहार द्वंद्व होगा। वैकल्पिक में मैंने क्या बताया था आपको दोस्तों, या बताया था, जिसके बीच में या आ जाए, यानी अपोजिट या जो है बताया था आपको, अपोज बताया था, अपोज करना, जैसे पाप और पुण्य का भी मैंने पीछे एग्जाम्पल लिया था, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं कि बारंबार में कौन सा समास है। आंसर देखते हैं दोस्तों, तो आंसर क्या होगा आपका, अव्ययीभाव समास। मैंने अव्ययीभाव समास पढ़ाते समय बताया था कि दिनों दिन, जैसे बारंबार, बार बार आना, ये भी टाइप के आपकी किसमें आ जाते हैं, अव्ययी भाव में आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अकाल पीड़ित में कौन सा समास है। आंसर देखिए दोस्तों, आंसर आपका होगा तृतीय तत्पुरुष समास। अकाल से पीड़ित आप कह सकते हैं। और तृतीय तत्पुरुष में भी मैंने बताया था, आप पढ़िए, कर्ता ने कर्म को करण से, करण क्या होता है, तृतीय में आता है, इसीलिए इसको यहाँ पर तृतीय तत्पुरुष भी लिखा गया है। अगर इसको करण तत्पुरुष भी लिखा जाता तब भी इसमें कोई गलती ना होती। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि पीत सागर में कौन सा समास है। आंसर देखिए दोस्तों, आंसर आपका होगा कर्मधारय। अभी मैंने आपको बताया था कि जो है जो आपका विशेषण और विशेष का संबंध रखता है उसको कर्मधारय में कहते हैं। वहां पे मैंने क्या लिया था, पीतांबर लिया था। पीतांबर मतलब पीत वस्त्र धारण करने वाला, अर्थात श्री कृष्ण, इसलिए उसको हमने बहुव्रीहि में ले लिया था। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, इसका कोई अलग अर्थ नहीं निकल रहा है, यानी ये कोई अलग अर्थ के संबंध में नहीं आ रहा है। ये पीत सागर है, पीत सागर का मतलब पीला सागर, इसलिए यहाँ पर कर्मधारय समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जलज में कौन सा समास होगा। आंसर है आपका बहुव्रीहि समास। देखिए दोस्तों जलज में बहुव्रीहि समास कैसे हो गया, जलज क्या है, जलज आपका कमल को भी कहा जाता है, तो इसका एक अलग अर्थ और क्या निकल के आता है, बहुव्रीहि समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि नराधम में कौन सा समास है।
तो आंसर होगा आपका कर्मधाराय समास। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की उपकूल में कौन सा समास है? आंसर आपका होगा अव्ययीभाव समास। देखिए उपकूल यहाँ पे उप आ रहा है, इससे आपको पता चल जा रहा है ये क्या है, आपका अव्यय है और ये आपका क्या हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है, ये आपको बताना है। तो आंसर देखिए दोस्तों, आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका त्रिलोक। त्रिलोक क्या होता है, तीनों लोक। तो त्रि आपका क्या आ गया, एक संख्यावाचक आ गया, जो कि आपका कौन से समास में होता है, द्विगु समास में होता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, नगर प्रवेश में कौन सा समास है? तो आंसर देखें तो दोस्तों, आंसर आपका हो जाएगा तत्पुरुष समास। नगर में प्रवेश देखा जाए तो तत्पुरुष समास में आता है। आगे चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बार बार में कौन सा समास है? तो दोस्तों अभी भी अभी मैंने इसके पहले इसके बारे में बता चुके हैं, तो इसके आंसर को आपको शो कर देते हैं। बारंबार मतलब होता है बार बार, और ये आपका अव्ययीभाव समास में आता है। तो दोस्तों बार बार घूम फिरा करके यही सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं, तो इसमें आपको डरने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे, दो बार वीडियो देखेंगे, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि त्रिनेत्र में कौन सा समास है? आंसर देखिए दोस्तों, तो आंसर आपका हो जाएगा बहुव्रीहि समास। क्यों यहाँ पे बहुव्रीहि हो जाएगा? त्रिनेत्र क्या, जैसे आपका भगवान शंकर जी के त्रिनेत्र हैं होते हैं, उनको बोला जाता है त्रिनेत्री, तो इसीलिए यहाँ पे त्रिनेत्र में आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अगर आपको जो है क्या बोलते हैं मिलता है, आपको द्विगु मिलता है, उसमें बहुव्रीहि नहीं मिलता तो आप द्विगु लगा के आइएगा। और अगर दोनों एक साथ मिलता है तो मैं आपसे कहूंगा फिर वही चीज की जैसे ही आप त्रिनेत्र का नाम लेते हैं तो आपके दिमाग में तुरंत ही भगवान शंकर जी की जो है छवि दिखाई पड़ती है, इसलिए जो है वो क्या हो जाएगा, इसीलिए वहां पर बहुव्रीहि समास हो रहा है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, बेशर्म में कौन सा समास है? आंसर आपका है दोस्तों अव्ययीभाव समास। यहाँ पर देखिए जो बे है ये आपका जो है क्या आ रहा है, अव्यय आ रहा है, इसी की वजह से यहाँ पर कौन सा समास हो गया, अव्ययीभाव समास। नेक्स्ट है दोस्तों कि उस समास का नाम बताइए जिसमें पहला पद विशेषण तथा दूसरा विशेष्य हो। अभी इसके बारे में चर्चा हुई थी। आंसर देखिए दोस्तों, कर्मधारय समास होता है ये, विशेषण विशेष या इसके अलावा क्या है, उपमेय उपमान, दोनों ध्यान रखिएगा, उसी से आपको याद रहेगा कि कौन सा समास है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि नरभक्षी में कौन सा समास होगा? आंसर देखें दोस्तों, तो आंसर आपका होगा तत्पुरुष समास। नर का भक्षण करने वाला नरभक्षी होता है। आगे चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस समास में पूरा शब्द क्रिया विशेषण के अर्थ में व्यवहृत होता है उसे कौन सा समास कहते हैं? तो पूरा शब्द जिसमें क्रिया विशेषण के तौर पे जो है हम लोग देखते हैं वो आपका क्या है, अव्ययीभाव में आता है। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन थे जो आपके प्रैक्टिस के लिए थे। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी आपको पसंद आए होंगे और आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा तो आप लाइक जरूर करेंगे। साथ ही साथ जो नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन पे जरूर से जरूर क्लिक कर लेंगे ताकि उनके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच सके। और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करिए, हो सके तो अपने एफबी पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे, सभी पे डालिए। तब तक के लिए अब जब तक मैं नई वीडियो नहीं लाता हूँ तब तक आप उसको देखिए और जो क्विज़ है पुरानी उसके ऊपर प्रैक्टिस करिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। जल्दी मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर के फिर से हाजिर हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।